Hello everyone, brain bloomer पर आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज के वीडियो में हम एक बार फिर बात करने वाले हैं Poetic devices की, जिस पर पहले भी Brain Bloomer ने वीडियोस बनाए हैं, जिन्हें आप प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। आइए आज बात करें Metaphor और Personification की। Metaphor एक इम्प्लाइड कंपैरिजन को कहा जाता है, जिसका मतलब है हम ऐसी दो चीज़ों की तुलना कर लेते हैं जिनके बीच आम तौर पर तुलना नहीं की जा सकती। इसे एक उदाहरण से समझते हैं, जैसे कि the curtain of night fell upon us. यहाँ रात पर्दा नहीं हो सकती, लेकिन लेखक ने इन शब्दों का प्रयोग एक खूबसूरत वर्ड पिक्चर बनाने के लिए किया है। इसी प्रकार I am drowning in a sea of grief या फिर टाइम is a thief जैसे उदाहरण आपको Metaphor को समझने में हेल्प करेंगे। लेकिन इसमें सिमिली की तरह तुलना करते समय लाइक और एज जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता। इसके विपरीत Personification वो Poetic device है जिसमें भावों या प्राणियों या चीज़ों में मानवीय गुणों के होने की बात की जाए या उन्हें किसी पर्सन की तरह ट्रीट किया जाए, जैसे कि lightning danced across the sky या फिर my alarm clock yells at me to get out of my bed every morning. बिजली डांस नहीं कर सकती, ना ही घड़ी चिल्ला सकती है। तो ऐसे उदाहरणों में Personification का यूज़ आप देख सकते हैं। तो सोच क्या रहे हैं, Metaphor और Personification के उदाहरण ढूंढने से पहले चैनल को कीजिए लाइक और सब्सक्राइब और इसे शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। Hope you like the video. Keep learning and have fun. Thanks for watching.